चलिए आज की क्लास में हम पढ़ेंगे, आज की क्लास में हम डिस्कस करते हैं four stroke petrol engine. Four stroke petrol engine है, पेट्रोल इंजन में होगा तो यहाँ पे स्पार्क प्लग लगा हुआ, डीजल होगा तो डीजल के अंदर यहाँ पे फ्यूल इंजेक्टर लगा होता है। ठीक है, टू स्ट्रोक हमने कंप्लीट कर लिया है, 4 स्ट्रोक की ओर चल रहे हैं हम। 4 स्ट्रोक में और टू स्ट्रोक में ज़्यादा अंतर नहीं है, बस यही अंतर है कि उसमें टू स्ट्रोक होता है, टू स्ट्रोक के मतलब टू स्ट्रोक इंजन है तो टू स्ट्रोक के अंदर ही पूरी प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है, और 4 stroke engine 4 stroke के अंदर पूरी प्रोसेस कंप्लीट होती है। मतलब पहली जो स्टेप, पहला स्टेप होता है सक्शन का, ठीक है, वो इसके अंदर भी होगा। सेकंड स्टेप होता है कि क्या कंप्रेशन का, कंप्रेशन भी होगा इसके अंदर। और तीसरा स्टेप होता है पावर स्ट्रोक का, यानी एक्सप्लोजन, जो फ्यूल होगा वो बर्न होगा, एक्सप्लोजन होगा उसका। फिर चौथा स्टेप है कि एग्जॉस्ट गैसेस, गैसों को बाहर निकलना, ये, ये सारे प्रोसेस इसके अंदर भी होगी। चलिए देखते हैं कि क्या होता है जब पिस्टन है ना, पिस्टन ऊपर से नीचे की ओर आ रहा है, नीचे की ओर जा रहा है, तो क्या होगा कि ऊपर इस चेम्बर के अंदर, कंबशन चेम्बर के अंदर क्या होगा, वैक्यूम क्रिएट होगा, क्योंकि अचानक सडनली नीचे जा रहा है तो यहाँ पे जो गैप बनेगा उसमें वैक्यूम उत्पन्न होगा। वैक्यूम होने के कारण क्या होता है, वैक्यूम उत्पन्न होने के कारण कि बाहर का प्रेशर तो हाई है एयर का और अंदर का लो है, तो बाहर से अंदर की ओर आएगा तो क्या होगा कि इनलेट वॉल ओपन हो जाएगा। इनलेट वॉल ओपन हो जाएगा तो कार्बोरेटर से पेट्रोल और डीजल का मिक्सचर है ना वो इसके अंदर आएगा इनलेट में, तो इससे प्रवेश कर देता है इसके अंदर। और ये क्या है कि पिस्टन किस पोजिशन पे है, बीडीसी, मतलब टीडीसी से बीडीसी पे आ गया। अब इसकी पोजीशन क्या है, बीडीसी है इसकी पोजीशन, बीडीसी पोजीशन है मतलब बॉटम डेड सेंटर, और ऊपर की पोजीशन के अंदर top dead centre, top dead centre, इन दोनों के बीच के जो गैप होता है ना इसको हम बोलते हैं स्विफ्ट वॉल्यूम। ठीक है, स्विफ्ट वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, स्विफ्ट वॉल्यूम निकालने का कि पाई बटे चार डी इसकी डाया है, जो पिस्टन के बोर का जो मतलब जो सिलेंडर के बोर का जो डाया है, पिस्टन के बोर का डाया है, उसके बराबर डी की स्क्वायर पॉइंट एन, कितने स्ट्रोक्स लगते हैं इसके अंदर, स्ट्रोक कितने स्ट्रोक्स, ये N strokes, number of strokes है एन का मतलब। तो अब देखिए पिस्टन है ये, ये कनेक्टिंग रोड है, इसके साथ कनेक्टिंग रोड जुड़ी है, फ्लाई व्हील, फ्लाई व्हील एक यहाँ पे क्रैंक शाफ्ट आ गई, क्रैंक शाफ्ट आ गई, और कनेक्टिंग पिन है यहाँ पे, और ये गजन पिन यहाँ पे होती है, गजन पिन। ठीक है, तो अब ये पहला स्टेप है सक्शन का, यानी सक्शन के अंदर फ्यूल और एयर सक हो चुकी है। अब उसके बाद में दूसरा स्टेप है इसके अंदर कि क्या होता है कि जो कंप्रेशन स्ट्रोक में क्या होता है कि बीडीसी से टीडीसी की ओर चलता है, मतलब उसमें तो बीडीसी पे था पोजीशन, और इसमें क्या होता है बीडीसी से टीडीसी की ओर जाएगा तो क्या होगा कि दाब बढ़ेगा, जिसके कारण दहन चैम्बर, कंबशन चैम्बर में क्या होता है कि दाब बढ़ता है, टेम्परेचर वो प्रेशर इंक्रीज होगा, प्रेशर इंक्रीज होगा तो इनलेट वॉल्व हो गया वो बंद हो जाएगा, जिसके कारण दहन मतलब कंबशन चैम्बर के अंदर उपस्थित ईंधन की कंप्रेशन होगा, ईंधन का कंप्रेशन होगा, कंप्रेशन के कारण क्या होता है ताप और दाब दोनों इंक्रीज होगा, और उसी टाइम ताप और दाब इंक्रीज होगा। अगर, अगर ये डीजल इंजन होता तो इसके अंदर सेल्फ इग्निशन, सेल्फ इग्निशन हो जाता वो इतने टेम्परेचर पर, लेकिन ये पेट्रोल इंजन है तो पेट्रोल इंजन के यहाँ पे स्पार्क प्लग लगा हुआ, स्पार्क के सहायता से स्पार्क प्लग उसी टाइमिंग सेट होती है स्पार्क प्लग की, और वो कंबशन के अंदर हो जाएगा कंबशन इंजन। तो ये जिसका कंबशन कंप्रेशन स्ट्रोक है, उसका जो एंड होता है ना, उसके अंदर क्या होता है, स्पार्क हो जाता है, ठीक है। उसके बाद में चलते हैं कि इग्निशन स्ट्रोक मतलब पावर स्ट्रोक, पावर स्ट्रोक बोलते हैं। पावर स्ट्रोक क्या होता है कि जब कंप्रेशन स्ट्रोक में पिस्टन बीडीसी से टीडीसी को पहुँचता है तो तभी सिलेंडर हेड में लगे स्पार्क प्लग से चिंगारी उत्पन्न होती है, जिसके कारण दहन कक्ष कंबशन चैम्बर में उपस्थित कंप्रेस्ड ईंधन प्रज्वलित होता है, मतलब जल जाता है। ईंधन के दहन कक्ष में विस्फोट होता है, ईंधन के दहन कंप्रेशन कंबशन चैम्बर में विस्फोट होता है। उसके बाद में पढ़ते हैं हम, इस कारण ईंधन इंजन के दहन के कारण जो गैस होती है वो गैस है गर्म हो जाती है। गैस गर्म होगी तो वो एक्सपेंड करेगी, एक्सपेंड करेगी तो वो पिस्टन के ऊपर प्रेशर लगाएगी। यहाँ पे पिस्टन के जो ऊपरी सिरा है उस पर प्रेशर लगाएगी और उसको नीचे की ओर धकेलेगी, तो उसको टीडीसी से बीडीसी की ओर जाने लगेगा, पिस्टन जाने लगेगा टीडीसी बीडीसी की ओर, जिससे पिस्टन से संबंधित कनेक्टिंग रोड क्या करेगी, क्रैंकशाफ्ट और फ्लाई व्हील को घुमाने की शक्ति प्रदान करेगी। और जिसके कारण क्या होता है कि इस शक्ति को फ्लाई व्हील अन्य स्ट्रोक के लिए संचित करता है, मतलब नेक्स्ट स्ट्रोक के लिए संचित करता है। ऐसा तो है नहीं ये बंद हो जाएगा, ये स्टोर कर लेता है इसके अंदर एनर्जी को फ्लाई व्हील नेक्स्ट स्ट्रोक के लिए कि भाई नीचे जाएगा तो ऊपर अपने आप आ जाएगा, स्टार्ट करने की जरूरत नहीं है, ये जो बैलेंस करता है उस चीज़ को। अब देखो कनेक्टिंग रोड है और पिस्टन क्या कर रहा है, पिस्टन ऊपर नीचे की ओर डायरेक्शन में वर्क कर रहा है, ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है, तो ये रेसिप्रोकेशन मोशन होता है, ऊपर नीचे जाना रेसिप्रोकेशन मोशन। और ये क्या कर रहा है, कनेक्टिंग क्रैंक शाफ्ट क्या कर रही है, क्रैंक शाफ्ट उसके मोशन को किसमें कनेक्ट कन्वर्ट करती है, रोटरी मोशन। ये कनेक्ट क्रैंक शाफ्ट है, ये घूमेगी रोटरी मोशन में। अब देखिए रोटरी मोशन में घूमेगी और आगे प्रोवाइड करेगी पावर को। और फिर लास्ट वाला स्ट्रोक होता है एग्जॉस्ट, यह पिस्टन का अंतिम स्ट्रोक होता है। इसमें क्या है, बीडीसी से टीडीसी की ओर जाएगा पिस्टन, बीडीसी से टीडीसी की ओर जाएगा, जिससे क्या होती है पिस्टन के अंदर की जो दहन जो बर्न गैसें होगी वो ऊपर की ओर धकेली जाएगी। इस कारण सिलेंडर में जो हेड लगा होता है, एग्जॉस्ट वॉल्व लगा होता है, वो खुल जाता है और गैसें सिलेंडर से बाहर निकल जाती है। पिस्टन के ऊपर जाने से निष्क्रिय गैस एग्जॉस्ट वॉल्व और साइलेंस साइलेंसर के रास्ते से वायुमंडल में निकल जाती है, ठीक है। ये देखिए एग्जॉस्ट स्ट्रोक है, एग्जॉस्ट स्ट्रोक के अंदर जो गैसें ये बीडीसी से टीडीसी की ओर जा रहा है तो ये एग्जॉस्ट वॉल्व ओपन हो गया और यहाँ से बाहर निकल जाएगी गैसें। बस इतना सी प्रोसेस है। ये 4 स्ट्रोक पेट्रोल और डीजल इंजन दोनों सेम ही है, बस इतना सा अंतर है उनमें कि स्पार्क प्लग यहाँ पे इसे फ्यूल इंजेक्टर लगा होता है या फिर स्पार्क प्लग लगा होगा। या तो फ्यूल इधर से फ्यूल इंजेक्टर के थ्रू वो हाई प्रेशर पे आएगा, या फिर वो पेट्रोल इंजन में क्या होता है कार्बोरेटर लगा होता है। कार्बोरेटर सिर्फ ओनली पेट्रोल गाड़ियों में ही लगाता है। ये भी क्वेश्चन बन जाएगा बीआरओ के अंदर कि कार्बोरेटर किस किन गाड़ियों में लगाता है। पेट्रोल गाड़ियों में कार्बोरेटर लगा होता है जिसके अंदर एयर प्लस फ्यूल मिक्सचर। इसके अंदर भी क्वेश्चन बनता है कि लीन मिक्सचर क्या होता है और वो हाई मतलब मतलब लीन मिक्सचर मतलब पतला मिक्सचर होता है जिसके अंदर क्या होता है कि मतलब ऊँची पहाड़ी वाला एरिया है, उसमें क्या होता है कि जो हाई एल्टीट्यूड है वहाँ पे ईंधन मतलब एयर कम होती है, एयर कम होती है वहाँ पे भी एयर प्रोवाइड ज़्यादा प्रोवाइड कर देती है, फ्यूल कम को प्रोवाइड कर देता है। ऐसे मतलब कभी कभी तो सर्दियों के अंदर हम क्या करते हैं कि सर्दियों में क्या होता है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, इसलिए हम क्या कहते हैं, चौक लगाते हैं। चौक लगाते हैं तो ईंधन की सप्लाई और ज़्यादा बढ़ जाती है और एयर की सप्लाई कम हो जाती है, ठीक है। उस हिसाब से भी देख लेना, ऐसे इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं बेसिक से ही। मिश्रण इसका रेशो हम बताएँगे आगे आगे वाली वीडियो में, ठीक है। इतना पढ़ लेना आप, और क्वेश्चन होंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट वो भी आपको प्रोवाइड करा दी जाएँगे।